तो हलो फ्रेंड्स मैं आज आपको दिखाने जा रहा हूं एक रिंग लाइट जो कि एमेजोन से अगली वीडियो में दिखाया था कि इसको उनलाइन खरी सकते हैं 8 इंच का रिंग लाइट और कोई-कोई जो कि सोब की पर डुकानदा जो भी है तो आपको गलत भी देते हैं 10 इंच का रिंग लाइट भी देते हैं तो कोई बात नहीं उसको आप इजली रिप्लेश कर सकते हैं या रिटर्न कर सकते हैं आज मैं आपको एक माया हूं रिंग लाइट उसका अंबोक्सिंग करके मैं आपको दिखा रहा हूं एक्ट्वल में एह रिंग आपको दिखाता हूं और उसका पुरा extent side और अच्छा है की खराब है मैं ओर इंग लाइट आपको पुरा दिखा रहा हूं चलिए देखते हैं तो फ्रेंड्स यह रहा उसका पूरा पैकिंग, रिंग लाइट का पैकिंग और उसको अभी मैं एक मिला कुछ नहीं तो सबजी काटने वाला चाकू ही है, उससे ही काट देते हैं, तो इसके उपर बिल्कुल अच्छे से पैकिंग में तो कमी नहीं, अच्छे सा आया हुए, टेप भी अच्छा है तो चलिए अब इसके अंदर एक्ष्वल में वह रिंग लाइट ही होगा तो चलिए निकालते हैं उसको देखते हैं कैसा हो आता है और देख सकते हैं रिंग लाइट और इसमें एक आपको दिख रहा होगा कि 10 इंच है और हमने 18 इंच का ओडर किया था तो यह 10 इंच का है चलिए कोई बात नहीं देखते हैं कैसा है और इसके बाद देखिए इसके कुछ फीचर इडर लिखे हुए हैं और उसमें ए लंबा वाला जो हमको दिखाई दे रहा है एक्चुल में ए ट्राइपोड है तो ट्राइपोड की क्वाल्टी देखते हैं रि कैसी क्वाल्टी एक्चुल में निकालता है तो ट्राइपोड की क्वाल्टी तो अच्छी लग रही है चलिए हाँ फ्रेड़ ट्राइपोड अच्छा है ट्राइपोड में कमी नहीं है लंबा भी है और लेकिन रिंग लाइट में कमी है तो हमको दोनों प्रोड़क्ट अच तो बिल्कुल अच्छा नहीं मिला और इसकी प्राइज की बात करें तो हमको लास्ट में आपको प्राइज दिखाएंगे पहले इस रिंग लाइट को देख लेते हैं तो चलिए फ्रेंट्स देख लेते हैं अब इसमें पहले ए डब्बे में कितना बड़ा है सिल्फे इस्टेंड को पहले बाजू में रख लेते हैं और उसके बाद इसके उपर लेख सकते हैं 26 सेंटीमीटर लेकिन 10 सिंच हम लोग तो अट्रा इंच का किया था यह दो सेंच और देख सकते हैं कुछ इंट्रोड़क्शन और डब्बे के इधर मेक फेस एंड इंड इंड ब्यूटी वगार वगार बहुत कुछ लिखा हुए चलिया जल्दी से इसको निकालते हैं डब्बे से बाहर और फिर देखते हैं इसके अंदर का राजू तो अब यह निकल चुका है और डब्बे के अंदर देख लेते हैं कुछ भी नहीं है और इसके साथ में सेलफी रिंग के साथ में इतना कुछ मुटा है एक ठैली में इसको निकालते हैं इस से बाहर और देख सकते हैं इसके एक स्टेंड आता है जो कि फलेक्सिवल है और एक कशा हुआ है तो देख सकते हैं इसको भी कुछ स्क्रो जय साइज है देख सकते हैं घुमाने के लिए सब चारव तरप से घुम जाता है फ्लेक्सबल गेंद जैसे दिया हुआ है तो और इस्टेंड और सेलफी लाइट और इसके बाद में इसके साथ में आ जाता है एक रिमोट इसमें आन ओफ का प्लस माइनस का और एक कलर मोड का है तो बटन दिया हुआ है तो और इसके साथ में इतना ही कुछ आता है तो यह बिल्कुल छोटी सी है लाइट देख सकते हैं मैं हाथ से इसको दिखा देता हूं अंदाजा लग जाएगा एतना है दो सिंच का यह है और लाइट की बात करें तो कोई खास नहीं है इसको पावर ओन करके मैं दिखा देत हम इसको हमने अपने मोबाईल चार्जर स्रेटेच कर दिया है है और जेख सकते हैं इसमें एक पावर जल रहा है और चार तो इधर देख रहे हैं कि ए आ रहा है हमारा इस रिंग लाइट में ए रिंग लाइट में आ गया है और इसके अंदर वायर यहां ही लग रहा है यहां और पुरा प्लास्टिक बॉड़ी है तो इसमें कुछ दम नहीं है तुन का भीवता तो चलिए ठीक है और इसकी बात करें तो यह तो फिलाल ठीक है कोई बात नहीं चलेगा चलिए इसको जल्दी से पावराण करते हैं तो पावराण करने के लिए हमको बस यह बटन दबाना पड़ेगा यह पार वाली तो पार वाली बटन को दबाते हैं और देख सकते हैं यह पावराण हो चुका है पा और आफ पावर अन और इसका ए मोड रिख सकते हैं कलर का मोड और इसको मैं अभी कम करता हूं ब्राइतनेसको मजिद सतने हैं ब्राहिटनेसे कम हैं जड़ा करता हूं तो इससे आप पिंदियो तो फूंट नहीं कर सकते हैं हां अकर 8 योडियो सुट करने हैं और इसकी स्टेन्ट की बात करें देखिए मैं जला पुझा कि दिखा रहा हूं और इस्टेंड की इसकी बात करें तो इस्टेंड तो बुरा नहीं है ठीक है अच्छा ये कितना बड़ा इस्टेंड है मैं अभी आपको दिखा देता हूं कि इस्टेंड है कितना बड़ा है तो इससे खोलने के लिए बस इसको एक खोलना होगा चलिए खोल लिया और इसको ब उपर होगा तो इसको मैं खोल के कर लेता हूं फिर दिखा देता हूं कि कितना बड़ा है चलिए इस्टेंड की बात करें तो इस्टेंड कुछ इतना बड़ा दिखता है आप लोग देख पा रहे होंगे इतना बड़ा इस्टेंड दिखाई देता है और मैं अगर अपनी बात करूँ तो आप लोग देख सकते हैं इतना बड़ा हो जाता है मेरे इतना बराबर इस्टेंड आ रहा है तो इस्टेंड अच्छा है इस्टेंड बुरा नहीं है तो फ्रेंड्स हमने आपको दिखा लिया है ओ रिंग लाइट कैसा है अगर हमारे हिसाब से बात करें तो रिंग लाइट अच्छा नहीं है क्योंकि हमने 18 इंच का रिंग लाइट ओडर किया था और उसने 10 इंच का रिंग लाइट सेंड किया है और चुकि 10 इंच का ring light send किया है तो उसके light से हम लोग कुछ कर नहीं सकते अगर क्यों ring light में हम लोग shoot करना चाहें तो shoot नहीं हम लोग कर पाएंगे क्योंकि बहुत कम ही जो कि 5 volt के charger से चल रहा है तो बहुत कम जाला उसका है और उठने लाइट में हमारा बिल्कुल अंधेरा आएगा तो उस रिंग लाइट को चाह करेंगे वापस हम कर रहेंगे क्योंकि हमको उस रिंग लाइट से कुछ नहीं हो रहा है उसका इस्टेंड की बात करें तो इस्टेंड तो बहुत अच्छा है और फ्लेक्सिवेल्टी की बात करें तो फ्लेक्सिवल ही मतलब जिधर चाहें उधर कैमरा को मोड के लगा सकते हैं और उसके बाद में रिंग लाइट हमारे कोई कामका नहीं हां इस्टेंड की बात करें तो इस्टेंड हमारे बहुत कामका है तो अगर आप इस्टेंड की तर बिल्कुल बरावर नहीं है कोई काम का नहीं है अगर एक तरह से बोले तो तो आज का फ्रेंट्स वीडियो यह है और हमारे वीडियों बिल्कुल सही और सटिक जो सचाई है वह चीज़ मिलेगा यह नहीं कि मैं लाकर दिखातूं और बोलनों कि बहुत अच्छा है नहीं अग का वीडियो यहीं तक अगले वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जाएगा और लाइक वाली बटन दबा के जाएगा जिससे हमको पदा चल सके कि आप लोग को वीडियो अच्छी लगती है तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में